Welcome back everyone. This is O2 IAS Academy and my name is Kritika. So we are moving forward हमारी सीरीज के साथ में जिसका नाम है the Balokhra series. So the people who are new here, मैं उन लोगों को बताना चाहती हूँ कि this is for HPAS 2021। जो लोग तैयारी कर रहे हैं उन लोगों के लिए, जिन्होंने अभी HP GK को ध्यान से नहीं देखा है उन लोगों के लिए हम यहाँ समराइज कर रहे हैं, वैल्यू एडिशन कर रहे हैं and this is the nineteenth lecture going on. So ये अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, so you can go and check it out. वहाँ पर हमने जो इसके अर्लियर चैप्टर्स है वंडरलैंड के, उनको बहुत ही वैल्यू ऐड करके और एलैबोरेटेड तरीके से वहाँ पर ऐड uh, जो है स्टडी किया है, उनको हमने एक्सप्लेन किया है। क्योंकि वंडरलैंड आपकी बहुत बल्कि बुक है, अभी टाइम नहीं है। एज we know जो नोटिफिकेशन है वो आ, लाइक नोटिफिकेशन नहीं आया लेकिन कैलेंडर आ चुका है। सो उसमें आपका जो मई है वहाँ पे लास्ट एंड में जो लास्ट वीक है उसमें हमें एग्जाम देखने को मिल रहा है। उसके अलावा if you guys have any kind of problem regarding the preparation, किस तरीके से क्या सिलेबस आपका पूरा हुआ है, you guys can like contact the academy और you can just contact me. So ये है आपका uh, जो चल रहा है। अभी हम इसके सेवन्थ चैप्टर तक पहुंचे हैं। uh, यहाँ पर हम इसके चैप्टर्स में देख रहे हैं हिस्ट्री। हमने एंशिएंट, मिडीवल और आपका कुछ कुछ चीज़ें देखी हैं। आज हम जो चीज़ें देखने वाले हैं वो बेसिकली ब्रिटिशर्स, क्योंकि हमने देखा कि किस तरीके से यहाँ पर जो आपके सिख्स हैं वो भी हैं, गोरखाज है वो भी है, ब्रिटिशर्स हैं। एक से बचने के लिए दूसरे को बुलाया जा रहा है और हर एक जो है यहाँ पर प्रॉमिस कर रहा है दी बेटर डेज। सो इस तरीके का डेस्पिरेशन हमने देखा। वो चीज़ जो हो रही है वो चल रही है। हमने दो सिनेरियोज ऑलरेडी देख लिए हैं जहाँ पर सिख्स आए और जहाँ पर गोरखाज आए। सो आज जो है हम ब्रिटिशर्स वाला सिनेरियो देखने वाले हैं। सो चलिए आगे बढ़ते हैं। इन लेक्चर्स के पीडीएफ आपको हमारे Telegram चैनल पर मिलते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। उसके अलावा आप हमारी ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं, वहां पर भी पीडीएफ इसके अवेलेबल हैं, राइट। एंड uh, आपको टेस्ट सीरीज, जो लोग स्पेशली 2021 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं HPAS, उन लोगों को तो ज़रूर ये टेस्ट सीरीज लेनी चाहिए। एंड uh, इसमें जो पहले तीन टेस्ट हैं they are open so that you can just see the quality of the test, या फिर आपको देखना है कि किस तरीके के टेस्ट हैं तो you can check it out. उसके बाद जो है it's your choice if you want to buy और नॉट. सो ये है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। स्टार्ट मैं करूंगी कि what is happening exactly. जहां पर हमने छोड़ा था, हमने छोड़ा था treaty of sugauli के पास में। सो uh, उस वक्त uh, क्या बात हो रही है, सुगौली बेसिकली आपका एक बिहार का एरिया है, चंपारण के पास में।
यहाँ पर ये ट्रीटी हो गई है, गोरखास को निकाल दिया गया है बाहर ब्रिटिशर्स ने। सो ब्रिटिशर्स से हेल्प मांगी गई थी बेसिकली, लेकिन उस वक्त क्या है, आपका पंजाब हिल स्टेट बिल्कुल इंटैक्ट है, राजा रंजीत सिंह रूल कर रहे हैं and there is still the treaty of Amritsar जो वहां पर चल रही है, दैट इज सतलुज के ऊपर हम नहीं आएंगे। सो, इस तरीके से हम देख सकते हैं कि सिख भी वहां पर हैं और आपके ब्रिटिशर्स भी वहां पर अभी लाइक पैरेलली वहां पर आ चुके हैं। लेकिन हमें यहाँ पे एक चीज़ का देखने को मिलती है कि कहीं ना कहीं ब्रिटिश गवर्नमेंट की एक चीज़ जो रहती है वो भड़का देते हैं कि जो आपके सिख्स हैं वो अब आपके हिली एरियाज को यहाँ पर रूल करना चाहते हैं, उनके दिमाग में चीज़ें डालना शुरू कर देते हैं और कहते हैं कि हम आपके लिए जो है यहाँ पर फ्यूचर में अच्छे दिन लेकर आएंगे और जो आप अपने किंगडम को खुद रूल कर पाएंगे, आपको जो फुल यहाँ पर ऑटोनॉमी है वो दी जाएगी। तो अब इसके चक्कर में क्या होता है कि अगेन इतनी छोटी छोटी रियासतें हैं, बहुत सारे राजा हैं, वो मान जाते हैं कि चलो ब्रिटिशर्स जो है ये सिर्फ हमारी हेल्प करने के लिए आए हैं और इन्हें हमसे कुछ भी नहीं चाहिए। तो सेम चीज होती है जैसा लाइक ऑल इंडिया लेवल पे हो रहा था। यहाँ पर उन्होंने हेल्प की गोरखास को, को बाहर निकालने के लिए। उसके बाद में उन्होंने बोला कि नहीं आपको हम फ्यूचर इंडिपेंडेंस देंगे, लेकिन उन्होंने क्या किया, उन्होंने स्टार्टिंग की बड़ी छोटी चीज़ों से, जैसे कि उन्होंने कुछ कुछ चीज़ें, कुछ कुछ पोजीशंस, कुछ कुछ टेरिटरीज अपने पास में रख ली, ये बोलकर कि कल को अगर गोरखास वापस आते हैं तो आप क्या करोगे। तो इसके लिए हमने कुछ कुछ जगह अपने पास रखी हुई है, कैंटोनमेंट वॉर जोन्स बनाए हुए हैं, या फिर अपनी जो मिलिट्री है वो वहां पर रखी है, सिर्फ इसके लिए कि कल को अगर गोरखास वापस आ सक आ जाए तो हम आपकी हेल्प करें। लेकिन उन्होंने बहुत ही इंपॉर्टेंट पोजीशंस अपने पास में रखी थी, कुछ स्ट्रेटेजिक कंसर्न की थी, कुछ आपके ट्रेडिंग इंटरेस्ट की थी। अभी स्ट्रेटेजिक कंसर्न क्या था कि पहले तो हम इनसे लाइक इनको रूल करने को देंगे, इनको लगेगा कि ये रूल कर रहे हैं, लेकिन अगर कल को ये रिवोल्ट करते हैं, रिबिलियन हमें देखने को मिलता है, तो हम उस रिबिलियन को कंट्रोल कर सकें। सो वो आ गई आपकी strategic concern. And trading interest, जैसे ही गोरखास गए उनके पास में बहुत सारे पासेस थे जहां पर से वो ट्रेड किया करते थे। अभी ट्रेड का जो रास्ता है वो उनके लिए यहाँ पर खुल गया। सो, इस तरीके से हम ब्रिटिशर्स को देखते हैं, उन्होंने अपने पास में कोटगढ़, स्वबाथू और रवाई वाला एरिया जो है अपने पास रख लिया, वहां पर उन्होंने कैंटोनमेंट जोन्स बनाए। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर 20 हमारे शिमला हिल स्टेट्स उस वक्त हुआ करते थे। उन्होंने क्या किया, उन्होंने उसको वहां पर मीटिंग हुई जनरल ऑक्टरलोनी की, एंड उन्होंने क्या कहा कि जो चीफ्स हैं, कुछ कुछ चीफ्स वहां पर उनको ओनरशिप दे दी कि ये आपका आपका है। लेकिन एक्चुअल में ऐसा नहीं हो रहा था। एक्चुअल में क्या हो रहा था कि अभी सिख्स भी वहां पर हैं और ये वो, वो क्रिटिकल पॉइंट है जहां पर लोगों को उन्होंने इस तरीके से भड़का दिया है कि सिख जो हैं अब आपके ऊपर रूल करना चाहते हैं, उन्हें आपको अपने जो एरिया है वहां से बाहर निकालना है। सो वो चीज़ हमें देखने को मिल रही है। बाकी हम एक और जो पैरेलल सिनेरियो देख रहे हैं, 1839 में राजा रंजीत सिंह की डेथ हो गई है, which was a major lash back to the Sikh आपका जो वहां पर रूल कर रहे थे एंड दी खालसा आर्मी।
जैसे ही वो वहां से निकलते हैं ब्रिटिशर्स को एकदम से पता चल जाता है that this is the time जो यहाँ पर, यहाँ जो इनके स्ट्रॉन्ग एक होल्ड था वो खत्म होगा। वो एकदम से एक्शन वहां पर लेते हैं। हमें सिख, Anglo Sikh wars देखने को मिलती हैं। अब अगर आप प्रॉपर तैयारी कर रहे हैं तो आपने हिस्ट्री में भी Anglo Sikh wars जो है यहाँ पर देखी होंगी। एक हमें 1846 में, एक 1849 में देखने को मिलती है। सो, यहाँ पर हम मेजर battles देखने वाले हैं, बल्कि उसके अलावा बहुत सारी battles रही हैं। मोस्टली उनमें जो ब्रिटिशर्स हैं वो आपके जीते, जो एक या दो battles हैं जिसमें आपके सिख आर्मी को वहां पर सक्सेस मिली, लेकिन वो डिसाइसिव battles नहीं थे, इतने इंपॉर्टेंट नहीं थे कि वो they could change the course of the history, right. So यहाँ पर एक और चीज जो है कि ब्रिटिशर्स को मालूम था कि राजा महाराजा रंजीत सिंह ने बहुत ही अच्छे से अपनी आर्मी को ऑर्गेनाइज करके रखा है, हर चीज बहुत स्ट्रांग होने वाली है। तो ब्रिटिशर्स ने आगे कोई भी कैजुअल अप्रोच नहीं रखी कि इजीली जो है हम इनको क्रश कर देंगे या इस कुछ तरीके से। उन्होंने प्रॉपर सिस्टमैटिक तरीके से अपनी आर्मी को अरेंज किया, प्रॉपर ऑर्गेनाइजेशन किया, एंड then उन्होंने वहां पर हमें जो ये है अटैक्स और वॉर्स देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारी रियासतें हमारे पास में थी उस वक्त, ये आप देख सकते हैं। इन रियासतों को बताने का जो मेन टॉपिक ये है कि इन छोटी छोटी रियासतों को बाद में जो है ब्रिटिशर्स एक करेंगे। जैसे हम यहाँ पर देखते हैं धामी, जुनगा, कोटी है, ये आपके आ जाते हैं, यहाँ पर है धामी, जुनगा, कोटी, ये इस तरीके से। तो आप देख सकते हैं कि ये एरियाज जो हैं बहुत सारे यहाँ पर हमें देखने को मिल रहे हैं। और ये जो आपका लोअर शिवालिक्स है यहाँ पर अभी भी आपके जो सिख हैं वो रूल कर रहे हैं। तो फिर क्या हो गया बेसिकली यहाँ पर हमें ये थोड़ा सा डिसरप्शन देखने को मिला। हम क्या देख रहे हैं कि जो Anglo Sikh wars हैं वो यहाँ पर हो रही हैं, और उसके बाद में ये प्रॉपर जब हम फ्रीडम मूवमेंट पढ़ेंगे उसमें देखेंगे कि 1857 के रिवोल्ट में हमने क्या किया, हिमाचल का क्या योगदान रहा, प्रजामंडल बने, कैसे कैसे जो है चीजें वहां तक पहुंची वो देखेंगे। लेकिन ब्रिटिशर्स को अगर हम, क्योंकि हम ये ऊपर ऊपर से जर्नी कर रहे हैं, जो प्रॉपर एक मैग्निफिकेशन में जाएंगे वो अलग अलग टॉपिक्स में जा रहे हैं, क्योंकि बहुत सारी पैरेलल टाइमलाइंस बनी हुई हैं। तो 1858 में क्या हुआ, 1858 में आपकी क्वींस प्रोक्लेमेशन आ जाती है। अभी क्वीन प्रोक्लेमेशन में क्या हुआ, जो आपका मेन रूल है वो चला गया ईस्ट इंडिया कंपनी के पास से आ, किसके पास में, वो चला गया आपके क्वीन के पास में। इसमें बहुत सारी कंडीशंस हैं, जब भी आप पॉलिटी पढ़ते हैं या जब आप हिस्ट्री पढ़ते हैं तो उसमें प्रॉपर इसको पढ़ते हैं, लेकिन हम थोड़ा सा इसको आगे वैसे भी डिस्कस कर लेंगे। तो इसमें क्या हुआ, Sanad ग्रांट किए गए। 1868 62 की बात है, यहाँ पर Sanad ग्रांट करने शुरू किए। अब what are these Sanad, जब भी हम इसकी बात करते हैं तो क्या ये होते हैं? तो Sanad कोई नया टर्म नहीं है, बेसिकली ये एक अथॉरिटिव लेटर होता है, एक अग्रीमेंट का काइंड का होता है।
ये आपके मुगल्स के टाइम पे भी हुआ करते थे। ये जो ब्रिटिशर्स हैं इन्होंने सिर्फ आगे इनको बेसिकली प्रमोट किया, आगे फिर से लेके आए, अदरवाइज ये पुरानी चलती हुई चीज थी। अब इसमें क्या होता है, कुछ कुछ चीजें लिखी जाती हैं और कुछ कुछ कंडीशंस होती हैं। जो आपका मेजर रूलर है वो जो जो भी वहाँ का जगह का रूलर है वही रहेगा, उसको कुछ कुछ पावर्स दी जाएंगी, लेकिन कुछ कुछ इस तरीके की स्टेटमेंट्स डाली जाती हैं जिससे जो एक्चुअल पावर है वो उसके पास नहीं, जो आपका बाहर रूलर है जैसे आपके ब्रिटिशर्स थे या मुगल्स थे उनके पास में रहती थी। सो, अगर हम उनकी बात करें तो वो क्या क्या थे, जैसे कि जो एक बेसिक जो है इंपॉर्टेंट वाला ये रहता है, लेकिन इससे पहले हम देख लेंगे पहले द सप्लाई ऑफ बेगार। तो बेगार प्रथा के बारे में हमें पता है कि फोर्स्ड लेबर बेसिकली, तो वहां पर वो इनको दी जाएगी। नजराना दिया जाएगा, नजराना यानी कि there was a certain amount जो कैश में दिया जाएगा ब्रिटिशर्स को। फिर हम देखते हैं कि new chief was reorganised by British, यानी कि बेसिकली ब्रिटिशर्स का एक रिप्रेजेंटेटिव जो है इन जगह पे रहेगा सुपरविजन के लिए कि what is going and on and किस तरीके से जो है यहाँ पर चीजें की जा रही हैं। फिर हम देखते हैं कि अगर जो भी जितने भी राजा हैं उनके बीच में किसी भी तरीके का हमें कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिलता है तो वो Britishers will interfere in between and वो जो है डिसीजन अपना यहाँ पर देंगे। चलो ये सारी की सारी चीजें स्टिल दीज आर फाइन, लेकिन जो ये लास्ट क्लॉज है ये सारी चीजें बदल देता है। यहाँ पर ये बोलते हैं अगर उन्हें लगता है कि किसी भी तरह का जो उनकी मांगे हैं वो पूरी नहीं की जा रही हैं किसी राजा के द्वारा, तो वो they can overthrow the heir, यानी कि वो उत्तराधिकारी को वहां गद्दी पे से हटा सकते हैं, which is a big power. So basically जो एक्चुअल कंट्रोल है वो ब्रिटिशर्स के हाथ में था। फिर यहाँ पर जो आपके ब्रिटिश मर्चेंट्स हैं उनको फ्री पैसेज मिलेगा। अ, अपनी जो स्टैंडिंग आर्मी है वो आपका कोई भी रूलर नहीं रख सकता है। जो उनके अपने सोल्जर्स हैं उनको वो ब्रिटिश आर्मी में भर्ती कर सकते हैं, लेकिन अपनी कोई आर्मी नहीं रखेंगे। और अगर उनको किसी भी पड़ोसी राजा के साथ में लड़ना है या किसी भी तरीके का कोई उनके ऊपर इशू आता है तो ब्रिटिश आर्मी उन्हें हेल्प करेगी। ये बातें हुई। एंड देन अगेन जो आपकी पावर है वो ईस्ट इंडिया कंपनी से ब्रिटिश क्राउन के पास चली जाएगी। ये बातें आपके इसमें कही गई थी और ये Sanad जो है इसमें इस तरीके के कुछ अग्रीमेंट किए गए थे। तो आप अभी देख ही सकते हैं जो बेटर डेज हैं इसके नाम के ऊपर क्या मिला हिमाचल को नहीं, इनफैक्ट पूरे इंडिया को, क्योंकि आए तो ब्रिटिशर्स यही बोल के थे कि हाँ ठीक है हम जो है we will like free you from the current rulers और फिर जो है सब कुछ जो है अच्छा हो जाएगा। सो, इस तरीके का सिनेरियो हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है।
ये आपको आइडिया हो गया। अगर Sanad के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है तो वो आप लिख सकते हैं, आ, उस वक्त का क्या सिनेरियो था वो आप लिख सकते हैं। उसके अलावा कुछ कुछ major pre point of view से हम एग्जाम के लिए देखें तो जो पहली Sanad ग्रांट की गई थी वो किसको की गई थी, वो कहलूर के राजा महानचंद को की गई थी। तो ये याद रखने वाली चीज है। इसमें बहुत सारी चीजें और भी हुई, जैसे कि आपके बहुत सारी छोटी-छोटी रियासतों को मिलाकर किसी एक स्टेट में डाल दिया गया, जैसे खनेती और धलेत हैं, अब ये आपके बुशहर स्टेट में ऐड कर दिए गए, जबकि आपके थ्योग, खुंड है, मधान है, रतेश है, ये सारी रियासतें क्योंथल में डाली गई। सो ये हम देख सकते हैं कि इस तरीके से रीऑर्गेनाइजेशन, जो आपके छोटे प्रिंसली स्टेट्स थे उन्हें रीऑर्गेनाइज किया गया, राइट। फिर हम यहाँ पर एक और देख, चीज दे, जो देखते हैं, again as I told you कि वहां पर उनके रीजंस बहुत सारे थे, जो भी उन्होंने जगह स्ट्रेटेजिकली अपने पास में रखी थी, सबाथू है, सिवा है, बरोली है, तो ये सारी इन्होंने अपने कैंटोनमेंट्स बनाए हुए थे, अपने जो मिलिट्री है वो वहां पर उन्होंने रखी हुई थी। आ, उसके दो ही रीजंस थे, एक तो उन्होंने ऐसे दिया कि शायद अगर गोरखाज वापस आ जाए, दो treaty of sugauli जो है वो बहुत ही यहाँ पर स्ट्रांग बनाई हुई थी, पॉसिबल नहीं था, लेकिन उनको अपनी पावर को जो है वहां पर कंसोलिडेट करना था, अपना एक वहां पर टेरिटरी रखनी थी ताकि कल को अगर रिबिलियन भी होता है तो वो उसे वहां पर कंट्रोल कर सके। इसी की वजह से ये दो इस तरीके से उन्होंने सोचा। लेकिन अगर हम देखें हिमाचल का सिनेरियो तो सारे के सारे जो राजा हैं वो हमेशा ब्रिटिशर्स के फेवर में ही रहे हैं, बहुत कम, बहुत लेट जाकर या बहुत कम लोगों ने जो है यहाँ पर अपना एग्रेशन दिखाया है। 1857 का हमने रिबिलियन भी देखा, तो उसमें भी जो मैक्सिमम लोग थे, मैक्सिमम आपके राजा थे, वो ब्रिटिशर्स के साइड ही थे, क्योंकि दे यूज टू बिलीव कि जो ब्रिटिशर्स हैं वो यहाँ पर अच्छा ही कर रहे हैं। तो ये चीज है। battles की अगर हम बात करें तो यहाँ पर दो battles हम पढ़ेंगे, Battle of Aliwal और Battle of sobraon. सो ये इंपॉर्टेंट है, ये हम देखेंगे। ये दो आप Anglo Sikh wars में भी पढ़ते हैं, लेकिन हम इसे क्यों पढ़ रहे हैं? हम इसलिए इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि सिख्स के अंडर उस वक्त हिमाचल का मेजर एरिया भी आया करता था। जैसे मैंने आपको बताया था कि जो आपका नगरकोट का किला है वो जब ट्रीटी ऑफ आपकी ज्वालामुखी हुई थी राजा रंजीत सिंह के बीच में और राजा संसार चंद के बीच में, उस वक्त वो सिख्स के अंडर आ गया था। अब जब वो सिखों के अंडर आ गया, उसके बाद में जितनी भी ये वॉर्स भी हैं तो कहीं ना कहीं हम भी उसमें इन्वॉल्व हैं। सो हमें पता होना चाहिए कि सिख रूल कब तक एग्जैक्टली वहां पर रहा है। तो Battle of Aliwal की हम बात करते हैं, इसकी अगर हम डेट देखें तो इट्स 1846। अब कौन-कौन इसको लीड कर रहे थे? In Britishers it was led by Sir Harry Smith and in Sikhs it was led by Ranjot Singh Majithia. So इस तरीके से हम देखते हैं this was the turning point of the first Anglo Sikh war.
And again as I told you in wars में आपके ब्रिटिशर्स ही जीत रहे थे because they were very strong. उन्हें पता चल चुका था कि महाराजा रंजीत सिंह के जाने के बाद में कुछ कुछ डिफरेंसेस है, कुछ तरीके के हमें टर्बुलेंस uh, है। जैसे आप देख सकते हैं खालसा आर्मी में जो टर्बुलेंस है वो इंक्रीज हो रहा था। uh, उन्होंने अपनी uh, जो मिलिट्री फोर्सेस है वो बॉर्डर पर तैनात कर दी थी। हमें माल एडमिनिस्ट्रेशन बेसिकली वहां पर देखने को मिल रहा था कि ये इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। बाकी ब्रिटिशर्स ने इसको सीरियसली लिया, स्ट्रेटेजिक तरीके से, ऑर्गेनाइज तरीके से उन्होंने हमला किया, तो ऑब्वियस सी बात है कि they were winning these wars. Battle of Firoz Shah भी हम देखते हैं जो आपकी 18 दिसंबर 1845 में यहाँ पर होती है। हम यहाँ पर देख सकते हैं आपकी अलीवाल हुई है 46 में, 45 में। तो एज I told you कि छोटी छोटी बहुत सारी बैटल्स है, लेकिन डिसाइसिव बैटल जो है, इंपॉर्टेंट बैटल्स, उन्हीं को हम यहाँ पर देख रहे हैं। It was commanded by Sir Hugh, जो उस वक्त गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल थे, and Sir Henry Hardinge, and they fought the war of the the battle of Firoz Shah. So ये हम देख सकते हैं सिख आर्मी की तरफ से यहाँ पर वजीर लाल सिंह थे और चीफ तेज सिंह थे। तो यहाँ पर नो डाउट बहुत एक uh, हमने अच्छी कॉम्पिटिटिव फाइट यहाँ पर ब्रिटिशर्स को दी, लेकिन still they were strong enough to combat it, right. 1846 तक आते आते आप देख सकते हैं दो साल के अंदर अंदर स्मिथ जो हैं आपके हैरी स्मिथ है, उन्होंने फतेहगढ़ धर्मकोट जो है यहाँ पर सिख से लेने शुरू कर दिए। एक ही बैटल जो आपका बुधोवाल है, बैटल बैटल ऑफ बुधोवाल, वो सिख्स ने जीती थी, लेकिन वो डिसाइसिव बैटल नहीं थी, इतनी इंपॉर्टेंट नहीं थी। वो भी इसलिए जीत गए क्योंकि उन्होंने जो स्मिथ के एनिमल्स थे वो वाले जिन्होंने कुछ भी सामान आगे कैरी करना था, चाहे म्यूल्स, बुलक्स या फिर आपके एलिफेंट्स, उन्होंने वही कैप्चर कर लिए थे, उनके ट्रूप्स को जो है इधर उधर कर दिया था, इसकी वजह से वो यही बैटल जीते थे, लेकिन ये बैटल इतनी इंपॉर्टेंट नहीं थी। एक ये बैटल हमने देख ली, Battle of Aliwal देख ली, आलीवाल देख ली, and the next battle is battle of Sobraon. So ये बैटल भी आपकी इंपॉर्टेंट है, फरवरी 1846 की ये बात है। Again East India Company Anglo Sikh war की ही एक इंपॉर्टेंट बैटल हमें देखने को मिलती है। इसमें again this was won by the Britishers only. नाम अगर देखने हो कि who were included, those were Sardar Tej Singh, Sardar Lal Singh and Sardar Sham Singh. So इस तरीके से बैटल हुई। This was the decisive battle जब रियलाइज हो गया दैट सिख जो आर्मी है आपकी या रूल है वो आगे जो है यहाँ पर कैरी ऑन नहीं हो पाएगा। सो, हमने बहुत सारी जो एक ये सोब्राओं वाली बैटल है, इससे पहले बहुत सारी छोटी छोटी बैटल्स लड़ी गई हैं। आलीवाल है, बुधवाल है, फिरोज शाह है, मुद्दकी है। These were indecisive and Britishers were powerful and aggressive. So इस तरीके की चीज़ें हमने यहाँ पर देखी। अगर आगे हम देखें तो 1857 की अगर आ, हम रिवोल्ट की अगर बात करते हैं तो वहाँ पर राजा शमशेर सिंह बुशहर के, ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है कि कौन सा ऐसा राजा था जिसने 1857 के रिवोल्ट में ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट था, फेवर नहीं किया था। So he was the Raja Shamsher Singh of Bushahr. इसके ऊपर बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद में आपके रिवोल्ट्स हुए, सब लोगों में जो एक कॉन्शियसनेस है, अवेयरनेस है, वो आनी शुरू हुई कि हमें अभी आज़ादी चाहिए। तो उस वक्त बना प्रजामंडल। प्रजामंडल अब ये क्या है, हम इसे अलग लेक्चर में भी देखेंगे, इसके ऊपर मैंने एक वीडियो लिया भी था पहले। इसमें बात की जा रही थी कि हमें सिर्फ आज़ादी नहीं चाहिए, हमें जो प्रिंसली जो रूलर्स हैं वो यहाँ पर रूल कर रहे हैं, हमें वो भी नहीं चाहिए। तो बेसिकली बात कर रहे थे डेमोक्रेटाइजेशन की, कि हमें अब क्या चाहिए, हमें लोकतंत्र चाहिए। सो ये वाली बात जो है यहाँ पर प्रजामंडल लेकर आता है। बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत तरह की मीटिंग्स होती हैं जो हम जब आपका स्ट्रगल, इंडिपेंडेंस के लिए स्ट्रगल देखेंगे उस लेक्चर में देखने वाले हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे एरियाज आपके, लेकिन ब्रिटिशर्स ने बहुत स्ट्रैटेजिक पोजीशंस अपने पास में रखी हुई थी, जैसे जुब्बल, कोटगढ़, कोटखाई, अभी भी यहाँ पर आपको कैंटोनमेंट जोन देखने को मिलते हैं। सो उन्होंने बहुत जो इंपॉर्टेंट जगह है वो अपने पास में रखी हुई थी। अब जब ये जो राजा शमशेर सिंह है, इन्होंने मना कर दिया था कि मैं जो पंद्रह हजार की एनुअल सैलरी भी जाती है मैं वो भी पे नहीं करूंगा, लेकिन अब यहाँ पर इनके खिलाफ कोई भी एक्शन नहीं लिया गया था। That was because Lord William Hay ने कहा भी कि I want to teach him a lesson, लेकिन ब्रिटिशर जो आपके पीछे उनके बैक एंड पे फोर्स थी या जो उनके ऊपर स्टार्टा में लोग थे उन्होंने मना कर दिया। दैट इज बिकॉज वो यहाँ से इंडो तिब्बतियन रोड बनाना चाहते थे ट्रेड के लिए। अब उसके लिए जब उन्होंने बुशहर से होते हुए निकलना था तो वहां से रोड जाना था, इसी की वजह से वो उसके साथ में उन्होंने किसी भी तरह का एंगेजमेंट नहीं दिखाया एंड कोई भी एक्शन जो है वहां पर नहीं लिया गया। तो ये चीज हमें देखने को मिलती है। ये जो ये प्रोक्लेमेशन एक्ट की जब हम बात करते हैं, इसमें क्या बातें की गई हैं, तो इसमें बातें अगेन वही कि हम आपके सोशल, रिलीजियस या जो आपका ट्रेडिशनल लाइफ है उसमें इंटरफेयर नहीं करेंगे, क्योंकि बेसिकली वो यहाँ पे ट्रेड करने के लिए आए थे या फिर अपने फायदे के लिए आए थे। सो, अगर ये वाली चीज़ें इन चीज़ों में वो ठीक करने में लग जाते तो कहीं ना कहीं उनका यहाँ पर घाटा था। तो उनको ये टाइम जब ये चीज़ रियलाइज़ हुई कि इनके जो वीक पॉइंट्स है वो इनका रिलीजन या सोशल या ट्रेडिशनल लाइफ है, तो उन्होंने बोला कि ठीक है इसको हम नहीं टच करेंगे, सती प्रथा ये वो ये सारी चीज़ें कि चलो ठीक है रहने देते हैं, हम सिर्फ यहाँ पर ट्रेड करेंगे। सो क्वींस प्रोक्लेमेशन के बाद में ये इस तरीके की बातें हुई थी कि सिर्फ हम अब आपको रूल करने वाले हैं। Again as I told you कि बहुत सारी जो आपकी छोटी छोटी रियासतें हैं उनको इकट्ठा करके एक एक बना दिया गया। लास्ट में जो है आपके बेसिकली छह रूलर बचे थे जिनके पास में आपकी रियासतों को जोड़ के उनको दिया हुआ था। जैसे ये है जतोग है, सबाथू है, कसौली, डगशाई, कोटगढ़, ये एक ही डिप्टी कमिश्नर शिमला के अंडर आते थे। फिर आपके पंजाब हिल स्टेट्स और जो आपके शिमला हिल स्टेट्स हैं उनके बीच में हमने देखा कि किस तरीके से इनको शफल किया जाएगा, रीशफल किया जाएगा। जो ब्रिटिशर्स है वो बेसिकली आपस में देखते रहे।
चैम्बर ऑफ प्रिंसेस भी हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। तो बेसिकली 120 मेंबर की एक मीटिंग हुई थी जिसमें आ, उनको किसी भी तरीके का कॉन्फ्रंटेशन नहीं चाहिए था as on a battle field और एनीथिंग। तो वो अपनी कुछ मांगे लेके गए थे कॉलोनियल गवर्नमेंट को दिखाने के लिए कि ये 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 हमारी मांगे हैं, हमें ये ये चीज़ें चाहिए और हमें फेस ऑफ या किसी भी तरीके का वायलेंस जो है यहाँ पर नहीं चाहिए। सो ये आपके 1921 की बात है जहाँ पर उन्होंने कोशिश की एक एडवाइजरी बॉडी बनाने की ताकि वो जो है यहाँ पर उनकी जो मांगे हैं वो बेसिकली लोकल एक जो नॉर्मल पर्सन की बातें हैं वो आगे पहुंच सकें। इस तरीके से हम देखते हैं बहुत सारे लोग हैं जो सिख्स उस वक्त भी वहां पर थे, उन they were driven out, they were driven out by all of the rulers mostly. जैसे आप नूरपुर में देखेंगे उन्होंने बाहर निकाल दिया, फिर आपके कुठलेर, मंडी या गुलेर, क्योंकि ये शिवालिक्स में ही थे, ज़्यादा ऊपर तो वैसे भी नहीं गए थे, शिवालिक्स में से इनको बाहर निकाल दिया गया and that they were a threat to their जो भी उनकी ऑटोनॉमी उस वक्त उन्हें दी जा रही थी। फिर अगेन देखिए बात तो सेम ही हो रही है, पहले गोरखास थे, गोरखास को बाहर, पहले उससे भी पहले क्या हुआ, उससे पहले क्या हुआ कि राजा जो है वो राजा के साथ लड़ रहे थे, उनको भगाने के लिए गोरखास को बुलाया गया। फिर गोरखास को कहाँ बुलाया गया कि राजा संसार चंद को भी भगा दो यहाँ से। फिर उन यहाँ पे क्या हुआ कि महाराजा आपके रंजीत सिंह आए, तो फिर अब गोरखास को वापस भगाना था तो वापस से राजा रंजीत सिंह आए, उसके बाद में जो है उन्होंने कहीं और जाके कब्जा किया तो ब्रिटिशर्स आए। सो बेसिकली ये आपको थोड़ी सी स्टोरी दिमाग में रखनी है कि हो क्या रहा है। तो सिनेरियो कुछ इस तरीके का है कि कोई आता है वो ज़्यादा रूल करने लग पड़ता है, लोगों को लगता है कि अब हमें आउटर हेल्प चाहिए इसको भगाने के लिए। तो यहाँ पर भी अगेन जब ब्रिटिशर्स ने उनको एक्सप्लॉइट करना शुरू किया तो उनको समझ आया कि अब हमें ब्रिटिशर्स भी नहीं चाहिए। तो उन्होंने जब खड़े होकर रिबिलियन किया था, रिवोल्ट किया था, उस वक्त बहुत सारे लोगों को पॉलिटिकल प्रिजनर, जो आपके उस वक्त जलंधर दोआब के कमिश्नर हुआ करते थे सर जॉन लॉरेंस, उन्होंने बहुत सारे लोगों को अल्मोड़ा जो अभी उत्तराखंड में है वहां पर उनको बैनिश किया और उनको पॉलिटिकल प्रिजनर्स यहाँ पर बताया। सो इस तरीके से ये हमारा सिनेरियो उस वक्त बना हुआ था। कुछ कुछ जगह जगह है कांगड़ा, कुल्लू, लाहौल स्पीति, इन्हों इनको जो है अपने अंडर रखा गया था। तो उस वक्त बोलते थे कि ये इस कद्र जो आपका मैप है उससे गुम हो गई थी, जैसे they were drowned in the Red Sea of the British Empire, यानी कि उन्होंने फुल जो है यहाँ पर अपना कंट्रोल रखा हुआ था। सो, ये हो गई आपकी नॉर्मल एक जो ऊपर से टाइमलाइन है जो मेरे को आइडिया देना था आपको कि किस तरीके का माहौल है, क्योंकि इसमें एक पार्ट जो हमारा बचता है वो बचता है फ्रीडम स्ट्रगल, उसको हम कवर करेंगे। कुछ कुछ बुक्स में ये टॉपिक भी दिया गया है, though this is not of that importance, लेकिन फिर भी you can just go through it once कि पॉजिटिव इम्पैक्ट्स क्या थे हिम, हिमाचल में ब्रिटिशर्स के आने से, सोशियो इकोनॉमिक। तो बहुत सारी चीज़ें थी, जैसे हेल्थ इंस्टीट्यूशन जो आपका आ, कुछ कुछ इंस्टीट्यूशंस हैं वो उन्होंने वहाँ पर बनाए, राइट। एजुकेशन और एलोपैथी को वहाँ पर लेके आए, हॉर्टिकल्चर की या बात करें हम या कुछ जो और आपके फ्लारी कल्चर वगैरह है वो उन्होंने यहाँ पर शुरू किया। बेगारी, पॉलियांड्री जो सोशल ईविल थे इनको वो डिस्करेज किया करते थे। तो इस तरीके से हम देख सकते हैं कि कुछ कुछ पॉजिटिव इम्पैक्ट्स भी उनके रहे हैं, लेकिन इसको ज़्यादा लाइमलाइट में नहीं लिया जाता क्योंकि पॉजिटिव थे तो ये पॉजिटिवली भी आ सकते थे, ज़रूरी नहीं है कि इनको कॉलोनियल गवर्नमेंट के साथ में ही आना था, लेकिन स्टिल ये कवर किया गया है तो हमने देखा। So guys, that is it for today. Do stay in touch and do let me know, please let me know कि आप लोगों की जो तैयारी है वो किस तरीके से चल रही है, कितना सिलेबस आपने कवर किया हुआ है एंड uh, क्या स्ट्रैटेजी है अभी आपके 2021 में uh, जो भी आप अपेयर करने वाले हैं किस तरीके की है। So stay in touch and I will see you soon.